ओम नमः शिवाय दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। आपने कभी सुना है कि शिवलिंग की पूजा मुसलमान भी करते हैं? जी हाँ, शिवलिंग की पूजा मुसलमान भी करते हैं। ऐसा उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में खुदा की पूजा के नाम से भगवान शिव की पूजा की जाती है। यह रिवाज वहां सदियों से चला आ रहा है। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में गोरखपुर से 25 किलोमीटर दूर खजनी कस्बे के पास सरिया तिवारी गांव में स्थित एक शिवलिंग की पूजा भी मुसलमान करते हैं। तो आइए जानते हैं खुदा और शिवलिंग के साथ अल्लाह की पूजा का रहस्य है। सबसे पहले हम यह बात करते हैं कि हाल ही में पिथौरागढ़ में शुरू हुई खुदा की पूजा, जिसमें भगवान शिव के अलखनाथ स्वरूप की पूजा होती है। यह पूजा विषम संख्या वाले वर्षों में की जाती है, लेकिन कुछ गांवों में इसे 12 साल बाद करने की परंपरा है। मानसिर मास और पौष मास के शुक्ल पक्ष में होने वाली यह पूजा 3 से लेकर 22 दिन तक चलती है। इस पूजा की खास बात तो यह है कि अन्य विधानों के विपरीत यह पूजा रात के अंधेरे में की जाती है। जिस मकान में अलखनाथ पूजा होती है उसकी छत का एक हिस्सा खुला छोड़ दिया जाता है। माना जाता है कि इस छत के इसी खुले हिस्से से भगवान अलखनाथ पूजा में आते हैं। माना तो यहाँ तक जाता है कि मुगल शासन के दौरान जब ग्रामीण भगवान अलखनाथ की पूजा कर रहे थे, तब मुगल सैनिकों ने उन्हें देख लिया। मुगलों द्वारा सवाल किए जाने पर ग्रामीणों ने जवाब दिया कि वे लोग खुदा की पूजा कर रहे हैं। इस पर सैनिकों ने उनकी बात मान ली और चले गए। तभी से इस पूजा का नाम खुदा पूजा चला आ रहा है। बताया जाता है कि इस घटना को करीब 400 साल हो चुके हैं, यानी 4 सदियों के बाद भी भगवान अलखनाथ की पूजा खुदा पूजा के नाम से हो रही है। पूजा के पहले दिन श्रद्धालु पूजा में आमंत्रित देव डांगरों को गाजे बाजे के साथ पवित्र नदियों में स्नान कराते हैं। पूजा स्थल को जलाभिषेक और पंचामृत छिड़क कर पवित्र किया जाता है। दिन में अलखनाथ, दुर्गा, कालिका के साथ स्थानीय देवी देवताओं की स्थापना की जाती है। साय को गणपति पूजा के बाद रात में जागरीय भगवान अलखनाथ की गाथा गाते हैं। खुदा पूजा में पद्म वृक्ष को भी न्योता दिया जाता है। जब ग्रामीण पद्म के वृक्ष को न्योता देने जाते हैं तो वहां पर मेला लगता है। जागरण के दिन पद्म वृक्ष की टहनियों को गाजे बाजे के साथ डलिया में रखकर पूजा स्थल तक लाया जाता है। रात्रि में 4 बार महाआरती का आयोजन होता है। दूसरी सुबह विशाल भंडारा भी होता है। वहीं दूसरी तरफ है सरिया गांव में स्थित शिवलिंग, जिसे नीलकंठ महादेव और झारखंडी शिव नाम से पुकारा जाता है।
इस सदियों पुराने शिवलिंग के बारे में मान्यता है कि mehmudgjnavi ने भारत पर आक्रमण के दौरान इस शिवलिंग पर कलमा खुदवा दिया था ताकि हिंदू इसकी पूजा ना करें, लेकिन इसका उल्टा हुआ। न केवल हिंदू बल्कि अब मुसलमान भी रमजान में इस मंदिर में इबादत करते हैं। ये दोनों ही पूजा और धार्मिक कर्मकांड हमारे समाज में सांप्रदाय सांप्रदायिक सौहार्द की एक मिसाल है।